हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कलकत्ता रेस की और कलकत्ता 2 अप्रैल की रेस है। पहली रेस दो बज के पैंतालीस मिनट में है और आखिरी रेस पाँच बज के पंद्रह मिनट में है। कार्ड यार देखने में तो काफ़ी छोटा लग रहा है, बट जब रेसें अगर इनमें भी नहीं आती है तो बहुत डेंजर लगने लग जाता है कई बारी छोटी रेसें और वन टू के बैटे ज़्यादा हैं। फर्स्ट रेस में आ जाते हैं। फर्स्ट रेस यहाँ पे 1600 मीटर की है, क्लास फाइव की। और यहाँ पे जो मैं घोड़े पिक लेके चलूँगा यार, वन टू की बैट है और वन टू में भी मैं दो घोड़े, पहले तो मैं एक नंबर को पिक लेके चलूँगा, सेप्टीमियस सेवेरियस आर एस भाटी। इस घोड़े की अगर मैं बात करता हूँ यार, आ, लास्ट रन, पहला रन था क्लास फाइव में और बेंगलोर वगैरह मद्रास घोड़ा भाग के आ रखा है, अच्छी फील्ड में अच्छे घोड़ों के साथ में भागा हुआ है। और ये मैं हमेशा बोलता हूँ यार, कुछ बच्चे घोड़े होते हैं उनको एडवांटेज रहता है रन का, बेंगलोर या अदर सेंटर का। अभी एक ही रन लिया था और यहाँ पे एक्शन भी ऑन कर रहे हैं, उम्मीद करते हैं एक बेटर रन देखने को मिले। घोड़ा यार बिल्कुल बनता है। लास्ट टाइम मुझे लगा थोड़ा सा हैंग आउट वगैरह का। और चार घोड़ों में अगर मैं बात करता हूँ, दूसरा घोड़ा मैं पिक लेके चलूँगा यवर। यवर के साथ भी कुछ इक्विपमेंट यहाँ पे चेंज कर रहे हैं। उससे पहले 2000 मीटर में तो बढ़िया रन था यार, बॉन्ड टू बी स्पॉइल्ड के साथ में, बट उसके बाद अभी होपिंग स्काइज के साथ में नौवे से सातवां हुआ, काफ़ी बैटिंग भी हुई थी घोड़े पे लास्ट टाइम। यहाँ पे कुछ बीबी ऑफ कर रहे हैं, उम्मीद करते हैं एक बेटर रन देखने को मिले, तो इन दोनों में रेस लेके चलूँगा। सेकंड रेस आ जाते हैं। सेकंड रेस 1200 मीटर की है, क्लास फोर की। और यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो पिक लेके चलूँगा दोस्तों, आठ नंबर को लेके चलूँगा पहले, किंड्रेड स्पिरिट विवेक जी जॉकी की अगर मैं बात करता हूँ तो कोई शक ही नहीं है। और एक नंबर का ड्रॉ है राजेश नायडू के, राजेश नायडू जी का घोड़ा है, डीआरडी के साथ में लास्ट टाइम कुछ इंसिडेंट हुआ था। उससे पहले विवेक जी ने राइड किया था ब्लिंकी बिल के साथ में, बहुत सुपीरियर रन था यार, गुड सेकंड हुआ था। उम्मीद करते हैं ये घोड़ा यार माइटी स्वेलो है और शायद राजन अग्रवाल जी के पास था किसी टाइम पे। उम्मीद करते हैं ये घोड़ा यार यहाँ पे एक बेटर रन देखने को मिले। और दूसरा घोड़ा इस रेस में मैं पिक लेके चलूंगा दस number chilli lady Neeraj Rawal. Last time Kings retreatment के साथ में जो पैसे साहब का घोड़ा है, ट्रेवर ने जिताया था शायद, पंद्रह घोड़ों में डर्बी वीकेंड में ये घोड़ा भागा था दो मार्च को। एंटनी राज के नीचे नीरज रावल बैठा दिया है लोअर वेट में। बिल्कुल ही घोड़ा यार मुझे लगता है कि लास्ट टाइम भी दो नंबर के ड्रॉ से फ्रंट ही निकला था चौदह सौ मीटर में और फील्ड काफ़ी टाइट थी। उम्मीद करते हैं घोड़ा यार एक बेटर रन दे, जीते यहाँ पे।
उसके बाद आ जाते हैं थर्ड race में। थर्ड race यहाँ पे 1100 मीटर की है, क्लास टू की है। तो इस race में थोड़ा सा यार आप पहले तो मैं पिक की बात कर लेता हूँ। पिक मैं सिंगल ही लेके चल रहा हूँ। दो number eternal princess P Siddaraju. Potential है घोड़े पे यार, और मेरे हिसाब से तो स्टार्ट टू फिनिश जाना चाहिए घोड़े ने। राजेश नेहरू जी का घोड़ा है और काफ़ी सुपीरियर रन हम ऑलरेडी फ्रंट देख चुके हैं। फ्रंट ही भागता है घोड़ा। लास्ट टाइम थोड़ी सी परंपरा वाली बात थी, छह घोड़ों में गुड थर्ड हुआ है नेक्स्ट से। तो नीरज रावल बैठा था, सिद्धा राजू बैठा दिया, दो किलो का अलाउंस है, उम्मीद करते हैं स्टार्ट टू फिनिश जाए घोड़ा। और बाकी इस race में जो और घोड़े मुझे दिख रहे हैं यार, मतलब जो टॉप में दिख रहे हैं, मैं कालाहारी गोल्ड और ऑल टाइम लेजेंड और ला डोमिनेट इन तीनों में कंफ्यूज हूँ। और वन टू की बैठ है, मैं अगर कोई दूसरा घोड़ा भी पिक करूँ तो मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा डेंजर जोन हो जाएगा, तो इसलिए मैं सिंगल पिक लेके चल रहा हूँ। शायद उम्मीद करते हैं एटर्नल प्रिंसेस वगैरह की आपको प्लेस वगैरह मिल जाए। बाकी छः नंबर कालाहारी गोल्ड ठीक है, बट फील्ड यार टाइट है यहाँ पे, ला डोमिनेट भी है, लास्ट टाइम काफ़ी सुपीरियर रन था एंटनी राज के नीचे। ऑल टाइम लेजेंड अभी जीता है चौदह सौ मीटर, बहुत सुपीरियर, और एक बार ही ग्यारह सौ में गुड साइकिल लगा हुआ है। तो ये तीन घोड़ों में मुझे ज़्यादा कन्फ्यूज़न है, इसलिए मैं सिंगल ही पिक लेके चलूँगा, एटर्नल प्रिंसेस दो नंबर। उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों चौदह सौ मीटर क्लास फोर चौथी race. यहाँ पे जो मैं पिक लेके चलूँगा दोस्तों, यहाँ पे भी आ, पहले पिक में ही बात करेंगे। नौ नंबर स्पेक्यू लेटर, ये भी लास्ट टाइम अगर हम बात करते हैं सुजीत कुमार पासवान और किंग्स रिट्रीटमेंट के साथ में चौथा चौथा हुआ था। नेक की बिडिंग थी और ट्रेवर ने बहुत सुपीरियर जिताया था यार इसे 1200 क्लास फाइव में। आ, सेम जॉकी मतलब ट्रेवर बैठा दिया, जॉकी का एडवांटेज दिखता है यहाँ पे, और मैं उम्मीद करूँगा एक बार ट्रेवर के नीचे दोबारा बेटर रन देखने को मिले। और दूसरा घोड़ा इस race में मुझे समझ आ रहा है दस नंबर दुबई किंग, ये मुस्तकिम आलम और सुपर काइगा के साथ में अभी गुड थर्ड हुआ है। उससे पहले माई प्रिंसेस के साथ में 1400 मीटर बहुत इंप्रेसिव जीता हुआ है सवा छः लेंथों से। तो उम्मीद करते हैं एक नंबर का ड्रॉ है, स्टार्ट टू फिनिश जा सकता है, पोटेंशियल है घोड़े में। और दूसरा घोड़ा मुझे यही समझ आ रहा है। बाकी एक घोड़ा इस race में मैं मतलब अलग से आप लोग ध्यान जरूर रखें इस घोड़े पे। एक नंबर इटालियन गोल्ड, ये बहुत यार मेरे ख्याल से जो जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ, ये मेरे ख्याल से पैंतीस साहब के पास किसी टाइम पे घोड़ा था, और बस इसका डिस्टेंस थोड़ा सा चौदह सौ शायद ये फर्स्ट टाइम जा रहा है जो भी है, अदरवाइज नहीं तो ये घोड़ा बिल्कुल बनता है। लास्ट टाइम इसने इम्प्रूव किया है, अब्दुल फजल के नीचे गुड सेकंड हुआ है, तो नज़र इस घोड़े पे जरूर बनाए रखना यार। तीसरा घोड़ा यही समझ आ रहा है, बाकी घोड़े बहुत है फील्ड में।
उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों पांचवी race में 1600 मीटर की race है, the adjudicate cup और एडजुडिकेट घोड़ा सभी को याद होगा शायद। दो बारी शायद इनविटेशन जीता हुआ है वाई एस श्रीनाथ के नीचे रिकॉर्ड टाइमिंग के साथ में। शायद वही घोड़ा है यार, और ज़्यादा मैंने देखा नहीं है इसके बारे में अभी। और उसके बाद इसमें जो मैं पिक लेके चलूँगा दोस्तों, पिक मुझे सिंगल ही समझ आ रहा है, पाँच नंबर Savvy Chic, p trevor और बुक के हिसाब से डे बेस्ट भी दे रहे हैं। और मैं उम्मीद करूंगा यार ये घोड़ा जीते यहाँ पे। बाकी 1600 मीटर में एक run a star is born के साथ में गुड थर्ड हो रखा है, we are Jagdish बैठा हुआ था। और रेटिंग वाइज भी अगर मैं बात करता हूँ तो मेरे ख्याल से 110 की रेटिंग में जा रहा है घोड़ा, तो यहाँ पे रेटिंग वाइज भी टॉप है और शायद फेवरेट ही हो। बाकी अपसेट के लिए यार दो नंबर बनता था, बट यहाँ पे अभी लास्ट टाइम ब्लैंकर ऑन किए थे फिर ऑफ कर दिए हैं, तो थोड़ा सा मेरे लिए ये वो है, अदरवाइज नहीं तो दो नंबर मुझे समझ आ रहा था और एक नंबर भी, तो कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा है यार, तो इसलिए मैं सिंगल ही पिक लेके चलूँगा, Savvy Chic, p trevor. उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों छठी race में, the native night cup है, दो हज़ार मीटर क्लास थ्री की race है। यहाँ पे दो नंबर दुबई स्टार, ये घोड़ा यार स्लो निकलने के बाद भी मतलब 2000 मीटर बहुत इंप्रेसिव जीता है और ढाई लेंथों से सेम वेट जा रहा है। अब्दुल फजल छप्पन किलो, दो किलो का अलाउंस का बेनिफिट है, दो किलो माइनस करके चौवन किलो सेम वेट में पहुंच गया। तो बिल्कुल 2000 मीटर मेरे ख्याल से तो रिपीट करना चाहिए घोड़े ने, लेकिन स्लो निकलता है तो इसका थोड़ा सा डिसएडवांटेज भी हो सकता है। उसी के साथ में मैं एक घोड़ा पिक लेके चलूँगा यहाँ पे, तीन नंबर मंडेला, राजेश नायडू जी का घोड़ा है। और लास्ट टाइम कुछ लोगों ने मेरे को बोला था मंडेला सर जीतेगा या अपसेट करेगा, जो भी है। मैंने बताया था कि यार डिस्टेंस इसका बनता नहीं है, बट हाँ इस बार ही थोड़ा सा डिस्टेंस बनता है क्योंकि 1600 मीटर एक बार ही स्टार्ट टू फिनिश अक्षय कुमार के जीता हुआ है घोड़ा ये हैदराबाद में। तो यहाँ पे विवेक जी के नीचे बिल्कुल ही सरप्राइज कर सकता है दोस्तों। तो दूसरा घोड़ा मुझे यहाँ पे मंडेला समझ आ रहा है अपसेट करने के लिए। बाकी दो नंबर तो मुझे थोड़ा सा ये लग रहा है कि आ, शायद क्लास टू भी प्रमोट कर सकते थे घोड़े को। खैर देखते हैं क्लास थ्री में एक और रन कैसा जाता है घोड़े का। बाकी इन्हीं दोनों में race समझ आ रही है। और इसी के साथ आप सभी को यार कलकत्ता के लिए बेस्ट ऑफ लक और ऑल द बेस्ट मेरे भाइयों। इसके बाद आपसे मिलते हैं फिर दोबारा से कलकत्ता की रेसों में। ठीक है दोस्तों, बाय, टेक केयर मेरे भाइयों, bye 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 bye.